नमस्कार साथियों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एल एल भी थर्ड सेमिस्टर के पेपर कौन सा है और पेपर का नाम क्या है और कौन सी राइतन की बुक आप परचेज करें तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सिब्सक्राइब जूरू करें साथ में बेल आउन कर लें तक कि आने वाली वीडियोज की जानकारी आपको नुटिफिकेशन के माद हमशे मिलती रहे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पेपर वन प्रशाषनिक विधी जिसको हम इंग्लिज में एड्मिनेस्ट्रेटिव लब बोलते हैं तो आपको प्रशाषनिक विधी की जो है डाक्टर यूपीडी के सरी की ले शकते हैं बुक या फिर सी के टकवानी की भी ले सकते हैं और या फिर डाक्टर जय जय राम उपाध्यामने आप्शंस में लिख दिये हैं राइटर बुक्स सभी के अच्छी हैं लगबग ठीक हैं तो नया संस्क्राट आप मगाईएगा ताकि जो भी कुछ चेंजेश होती रहती हैं संसोधन होता रहता है तो वह अपडेट होता रहता है तो नई बुक ही पर्चेश करिएगा ठीक है और सेकंड पेपर है आपका परियावरण विधी इन्वार्मेंटल लग और परियावरण विधी की बुक जो है आप गुरदीब सिंग की खरीच सकते हैं या फिर डाक्टर अनिरुद्ध प्रसाद की आती है बुक ठीक है दोनों मेंसे कोई भी बुक आप परिशेट कर सकते हैं दोनों भी अच्छी बुक है ठीक है और तीश्या पेपर आपका है कमपैणी विधी ठीक है कमपनी लोग और कमपनी लोग की जो है बुक आप अवतार सिंग की खरीच सकते हैं बहुत ही अच्छी बुक है अवतार सिंग की और या फिर आप डाक्टर बसंतिलाल बावेल की खरीच सकते हैं ठीक है अगर अवतार सिंग की ना मिले तो आप डाक्टर बसंतिलाल बावेल की ले सकते हैं बुक और य मैंने एक लिफ्य के एसमें से अगर आवतार सिंगी ना मिले आपको मार्केट में प् distance Episode I बसंतिलाल बावेल की ले सकते हैं और अगर अउटार सिंगी मिल रहे हैं तो आप अवतार सिंगी ही ले 봐요 ant और चोत्फा पेपर है आपका संपत्ति विध्धी जो है ठीक है और इसको बोलते हैं प्रपर्टी लाओ ठीक है तो प्रपर्टी लाओ की जो है बुक आप जो है डाक्टर टीपी त्रिपाठी की खरीद सकते हैं या फिर डाक्टर बसंतिलाल बावेल की ही बुक जो है आती है प्रपार्टिला की संपत्ति विधी की तो अगर डाक्टर टैपी त्रपाठी की नहीं मिलती है तो डाक्टर बसंतिलाल बावेल की आप परचेज कर सकते हैं आदो आ जा रहिए तो आप डैक्टर टिपीत रपाध्य की ही तो पर्पेपर 5 को कि में आपका स्रमिक विधिया लेबर लॉफस्ट न हयाँ है तो लेबर लाफ लेबर लाफस्ट जो है श्रमिक विधिया जो है पाजबा पड़िकर है और यह स्रमिक विधिया जो है इसकी बुक आप इंद्रिजीत सिंग की खरीदियेगा ठीक है बहुत अच्छी बुक है और मार्केट में मिल जाएगी अवलेबल है आप आसानी से खरीद सकते हैं तो ये सारे थे पाँच पेपर अपने LLB 3 समेस्टर के और इनके राइटर इन बुक के राइटर आपको पता चल गया है और आप लोग बुक परचेज कर सकते हैं और अपनी जो है पढ़ाई शुरू कर सकते हैं क्योंकि आप लोगों के अभी रिजल्ट भी नहीं आये हैं और रिजल्ट का पीट ना करें अपनी तयारी अप शुरू कर दे तो जो सिकर्ड सेमेस्टर वाले हैं अपना थर्ड सेमेस्टर की तयारी अप शुरू कर दे ठीक है चलिए अब हम आप से निक्टूटी में मिलेंगे बहुत बहुत धन्यवाद साथियों